हेलो बच्चों, आज हम लोग JCERT कक्षा अष्टम के गणित विषय से प्रश्नावली चौदह दशमलव दो इस अध्याय के प्रश्नों का हल समझेंगे। इससे पहले बच्चों, हमें यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसे अच्छी तरह से याद कर लेना है। ये कुछ सूत्र हैं जिसमें बताया गया है समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो गुने समांतर भुजाओं का योग। ये जो है समलंब चतुर्भुज है और ये जो भुजा हम लोग देख रहे हैं बी और इधर नीचे ए, ये दोनों भुजा समांतर भुजा है। और ए से ए से बी की ओर जो लंबाई है उसे ऊंचाई कहते हैं, तो इसे एच से हम लोग दिखाते हैं। तो इसलिए इसका सूत्र हो गया एक बटा दो गुने ब्रैकेट ए प्लस बी माने समांतर भुजाओं का योग गुना ऊंचाई एच। उसके बाद ये समचतुर्भुज है। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए जो है सूत्र है एक बटा दो गुना पहला विकर्ण, इसमें दो विकर्ण होते हैं, एक डी वन और एक डी टू। तो पहला विकर्ण को दूसरा विकर्ण से गुना करेंगे और उसे एक बटा दो से भाग करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका सूत्र हो गया। सामान्य चतुर्भुज, इन दोनों के अतिरिक्त जो सामान्य चतुर्भुज होते हैं उनका किस प्रकार से क्षेत्रफल निकाला जाता है, तो उसका क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा दो और ऊंचाइयों का योग। चूँकि चतुर्भुज में दो त्रिभुज होते हैं, उन उनमें एक जो है कर्ण है और या विकर्ण है, और इसमें देखो इस त्रिभुज में भी एक जो है बीच से खींचा गया लंब जो है वो ऊंचाई है और इसमें भी एक ऊंचाई है। तो इसमें इसका सूत्र होता है एक बटा दो ऊंचाइयों का योग, अर्थात H one plus H two गुना विकर्ण, विकर्ण की लंबाई जो है उसे गुना करते हैं। तो इस प्रकार से जो सूत्र प्राप्त होता है वो है एक बटा दो H one plus H two into D. तो अब हम लोग प्रश्नावली चौदह दशमलव दो के प्रश्नों को देखेंगे। एक नंबर में है समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिससे समांतर भुजाएं जिसे समांतर भुजाएं तथा ऊंचाई दिए गए हैं, ठीक है। तो इसमें एक ए नंबर में है समांतर भुजाएं बराबर बारह सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर और ऊंचाई है दस सेंटीमीटर, इसे हम लोग ज्ञात करते हैं। बच्चों यहाँ पर प्रश्न को हमने लिख दिया है और यहाँ अच्छी तरह से समझ सकते हैं ये एक समलंब चतुर्भुज है जिसमें समांतर भुजाएं, ये भुजा और ये भुजा समांतर है, ना कि ये भुजा और ये भुजा, ठीक है। तो ये जो है इसको, इसमें समांतर भुजा में एक भुजा है बारह सेंटीमीटर, तो छोटा भुजा बारह सेंटीमीटर हो गया और दूसरा भुजा है बीस सेंटीमीटर, ये दूसरा भुजा बीस सेंटीमीटर, ये समांतर भुजाएं हैं और ऊंचाई दस सेंटीमीटर दिया गया है। तो हम लोग क्या जानते हैं कि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने का जो फॉर्मूला है वह है एक बटा दो समांतर भुजाओं का योग, अर्थात ये दोनों भुजाओं का योग गुना ऊंचाई। तो हमने इसको फॉर्मूला को लिख दिया है। अब इसको इस प्रकार से लिखेंगे, एक बटा दो और गुना समांतर भुजाओं का योग माने बारह जोड़ बीस, बारह जोड़ बीस और गुना ऊंचाई, तो ऊंचाई कितना है दस, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ाते हैं, एक बटा दो गुना इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, बारह और बीस बत्तीस गुना दस, इस दो को इस दस से काट देंगे तो हो जाएगा पाँच, और अब जो है इसको गुना करेंगे बत्तीस गुना पाँच, तो बत्तीस को पाँच से गुना करेंगे तो कितना, एक सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस प्रकार से समलंब चतुर्भुज का हम लोग क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। तो आ, आप इसे समझ गए होंगे। इसके दो प्रश्न ठीक इसी प्रकार से है, मैं उसे जो है बना चुका हूँ, उसे आपको समझा देता हूँ। तो बच्चों यहाँ पर दूसरा प्रश्न इस प्रकार से दिया गया है कि ए इसका समानांतर भुजा जो है चौंतीस सेंटीमीटर है और छियालीस, यानी कि छोटा जो है चौंतीस है और बड़ा छियालीस, और ऊंचाई है चौबीस सेंटीमीटर। तो ठीक जो हम लोग इसके पूर्व वाले बनाए हैं तो उसी के तरह से इसे भी बनाना होगा कि इसका पहले जो हम लोग इसका फार्मूला लिख दिए, उसके बाद एक बटा दो गुने चौंतीस जोड़ छियालीस, माने दोनों समांतर भुजाओं का जोड़ गुना ऊंचाई है चौबीस सेंटीमीटर से लिख दिए। तो एक बटा दो और इसको जोड़ देंगे तो हो जाएगा अस्सी गुना चौबीस, इसको काट दिए दो सौ दो को अस्सी से तो चालीस बार कट गया, तो बचा चालीस गुना चौबीस, इनको गुना कर दिए तो नौ सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर हो गया। आगे सी नंबर जो है उसको अच्छी तरह से देखना होगा कि समांतर भुजा जो है यहाँ पर दो मीटर है और एक दशमलव दो मीटर है, ये दोनों मीटर में दिया गया है, जबकि ऊंचाई जो है सेंटीमीटर में दिया गया है। तो इसमें हम लोग जो है दो तरीके से इसे बना सकते हैं, या तो ये जो मीटर में है इसको पूरा पूरी सेंटीमीटर में हम बदल दें, या जो सेंटीमीटर में है उसे हम मीटर में बदल दें। तो हमने यहाँ पर सेंटीमीटर को मीटर में बदल के इसको जो है सॉल्व किया है। तो इस प्रकार से हम लोग इसको करेंगे, चूँकि 100 सेंटीमीटर में एक मीटर होता है ये हम लोग जानते हैं, इसलिए एक सेंटीमीटर में एक बटा एक सौ मीटर हो गए, इसलिए 80 सेंटीमीटर में एक बटा एक सौ गुने अस्सी बराबर जीरो पॉइंट एट मीटर, ठीक है। तो फिर उसी का समलंब चतुर्भुज का जो फॉर्मूला है उसके अनुसार एक बटा दो गुने समांतर भुजाओं का जोग गुने ऊंचाई, तो यहाँ पर एक बटा दो गुना इन दोनों भुजाओं का जोग गुना जो ऊंचाई है जीरो पॉइंट आठ मीटर यहाँ हम लोग को प्राप्त हुआ, उसे लिखेंगे। उसके बाद एक बटा दो जीरो पॉइंट एट से कट जाएगा जीरो पॉइंट फोर, तो अब बचा है क्या हमारे पास थ्री पॉइंट टू गुने जीरो पॉइंट फोर, तो is equal to हो गए one point two eight metre square. तो ये हो गया हमारा इसका समान जो है समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। आगे हम लोग दो नंबर का प्रश्न को देखेंगे और उसका हल करेंगे।
तो बच्चों यहाँ पर ये दूसरा प्रश्न में लिखा हुआ है, एक समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी में ए बी समानांतर सी डी है। ये जो ए बी रेखा हम लोग देख रहे हैं ये सी डी के समानांतर है और सी डी जो है ये ए बी बराबर बीस मीटर है और सी डी दस मीटर है। दोनों माप दिया गया है ए बी और सी डी के बीच, इन दोनों के बीच की लंबात्मक दूरी आठ मीटर है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये जो है आठ मीटर जो है दिया गया है, यानी कि ऊंचाई आठ मीटर हो गए। तो चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल का हम लोग सूत्र इस प्रकार से है, एक बटा दो समांतर भुजाओं का योग गुने ऊंचाई। तो इसके अनुसार एक बटा दो और समांतर जो भुजाएं हैं उनका योग, तो समांतर भुजाएं कौन कौन से हैं, दस प्लस बीस, इस प्रकार से सीधे हम लोग लिख दिए और गुना ऊंचाई है आठ। ठीक है, तो आगे हम लोग इसको लिखेंगे एक बटा दो और इसको जोड़ देंगे तो हो जाएगा तीस और गुना आठ। तो इसको फिर काट देंगे आठ को चार के, दो को आठ के साथ तो चार हो गया, तो कितना बचा तीस गुना चार बराबर एक सौ बीस मीटर स्क्वायर। तो ये हो गया हमारा इसका हल। ठीक है, अब हम लोग तीन नंबर के प्रश्न को, को देखेंगे और उसका हल करेंगे। तो बच्चों इसमें तीन नंबर के प्रश्न में दिया गया है किसी समलंब चतुर्भुज के समांतर भुजाओं का योग, यानी कि जो समांतर भुजा है उनका योग साठ सेंटीमीटर दिया गया है और उनके बीच की दूरी अर्थात जो ऊंचाई है वो पंद्रह सेंटीमीटर है, तो उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला ये है एक बटा दो गुने समांतर भुजाओं का योग गुने ऊंचाई। तो यहाँ पर हमें प्राप्त हो है समांतर भुजाओं का योग साठ और ऊंचाई प्राप्त है पंद्रह। तो इनको हम इस प्रकार से काटेंगे, इसको तीस से काट देते हैं तो हमारे पास रह गया तीस गुना पंद्रह। तो इनको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा चार सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यही समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल हो गया। ठीक है, अब हम लोग चार नंबर के प्रश्न को देखेंगे और उसका हल करेंगे। तो बच्चों चार नंबर का प्रश्न इस प्रकार से है, एक समलंब चतुर्भुजाकार आंगन, आंगन एक बना हुआ है, समांतर भुजाएं जिसमें समांतर भुजा एक है बारह दशमलव पाँच मीटर और दूसरा है सेवन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है, सात पॉइंट पाँच मीटर, तथा समांतर भुजाओं के बीच की दूरी अर्थात ये जो ऊंचाई है यह है पाँच दशमलव छः मीटर। पचास रुपया प्रति वर्ग मीटर की दर से आंगन को पक्का करने का खर्च निकालिए। तो सबसे पहले हमें समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और फिर क्षेत्रफल जो ज्ञात होगा वो वर्ग मीटर में उसे हमके पचास से गुना करने पर कि पक्का करने का खर्च निकल जाएगा। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो इसका सूत्र यहाँ पर हम लोग लिख दिए हैं। तो इसका, इसके अनुसार कितना हो जाएगा समांतर भुजाओं का जोड़। तो यहाँ पर समांतर भुजा क्या क्या है, एक है बारह दशमलव पाँच और दूसरा है सात दशमलव पाँच, दोनों का जोड़, और ऊंचाई दिया गया है फाइव पॉइंट सिक्स। तो इसको हम लोग लिख दिए अब एक बटा दो इसको हम लोग अगर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह दशमलव पाँच और सात दशमलव पाँच, तो बारह सात उन्नीस और ये दशमलव पाँच पाँच हो गया, तो हो गया बीस, तो बीस हो गया गुना पाँच दशमलव छः, इसको हम लोग दस से काट सकते हैं तो ये हो गया दस गुना पाँच दशमलव छः, तो इसको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा छप्पन, ये हो गया छप्पन मीटर स्क्वायर, ठीक है, या वर्ग मीटर। तो इस प्रकार से हम लोग आगे लिखेंगे, चूँकि एक वर्ग मीटर आंगन पक्का करने का खर्च खर्च कितना दिया गया है, पचास रुपया है ना, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे बराबर पचास रुपया। इसलिए छप्पन वर्ग मीटर, छप्पन वर्ग मीटर आंगन पक्का करने का खर्च बराबर पचास गुना छप्पन। तो अगर इस दोनों को गुना कर देंगे तो हमें कितना प्राप्त हो जाएगा, अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ रुपया प्राप्त हो जाएगा, यानी कि पूरे आंगन को पक्का करने का खर्च होगा अट्ठाईस सौ रुपया। तो इस प्रकार से आप जो है इसका अच्छी तरह से देख लें किस प्रकार से बना, बनाया गया है और इसे नोट कर लें। अब हम लोग पाँच नंबर जो प्रश्न है उसे देखेंगे और उसका हल करेंगे। पाँच नंबर प्रश्न, ठीक है। तो बच्चों पाँच नंबर का प्रश्न इस प्रकार से लिखा गया है, एक समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल चौंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। इसमें क्षेत्रफल दिया गया है, इसके समांतर भुजाएं सात सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर है। तो समांतर भुजाओं के बीच की दूरी यानी कि ऊंचाई नहीं दिया गया है, बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इस समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो गुने समांतर भुजाओं का योग गुने ऊंचाई होता है। तो हम लोग यहाँ पर क्षेत्रफल हमें प्राप्त है, तो क्षेत्रफल को हम लोग लिखेंगे कितना है चौंतीस, फिर एक बटा दो और समांतर भुजाओं का योग यानी कि समांतर भुजा कितना कितना है सात है और दस है, तो इसको दोनों को लिख देंगे और गुना ऊंचाई हमें प्राप्त नहीं है तो ऊंचाई यहाँ पर लिखेंगे, ऊंचाई हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग इसको जो है इस प्रकार से लिखेंगे चौंतीस और एक बटा दो गुना इसको जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सत्रह गुना ऊंचाई, ठीक है। तो अब जो है ये एक, एक बटा दो का जो दो है हम लोग देख रहे हैं, सॉरी एक बटा दो का जो दो है इसे हम इस चौंतीस के साथ में गुना कर देंगे, ठीक है। चौंतीस गुना दो ये गुना हो गया और इधर कितना बच गया सत्रह गुना ऊंचाई, सत्रह गुना ऊंचाई, ठीक है। तो अब जो है ये ऊंचाई बराबर हम इसको उलट देते हैं, उलट कर लिखते हैं ताकि समझने में कठिनाई ना हो। सत्रह गुना ऊंचाई एक ही बात है, आप इधर से उधर भी लिख सकते हैं। सत्रह गुना ऊंचाई बराबर चौंतीस गुना दो, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ऊंचाई, हमें यही ज्ञात करना है ऊंचाई। ऊंचाई बराबर चौंतीस गुना दो और इसको नीचे ले आएंगे सत्रह, इसको गुना जो काट देंगे तो ये क्या क्या बच गया, दो गुना दो, तो ऊंचाई बराबर कितना हो गया, ऊंचाई, ऊंचाई तो दो गुना दो जो है इसको गुना कर देंगे तो हो जाएगा चार। तो इस प्रकार से चार सेंटीमीटर ऊंचाई होंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग ज्ञात करेंगे, ज्ञात करते हैं कि किस प्रकार से अगर ऊंचाई हमें प्राप्त नहीं है तो ऊंचाई भी हम ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए क्या-क्या चाहिए, क्षेत्रफल और समांतर भुजाओं का योग। तो आगे हम लोग पाँच नंबर प्रश्न को कर चुके हैं, अब हम लोग छः नंबर प्रश्न को देखेंगे और उसका भी किस प्रकार से समाधान हो, किस प्रकार से किया जा सकेगा उसे भी हम लोग जानेंगे। तो बच्चों यहाँ पर छः नंबर का प्रश्न इस प्रकार से, किसी समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर है और समांतर भुजाओं में से एक, इसमें समांतर भुजा जो दो होनी चाहिए उसमें से एक ही दिया गया है चौदह सेंटीमीटर हो तथा ऊंचाई आठ सेंटीमीटर हो, तो दूसरी समांतर भुजा ज्ञात कीजिए। तो हम लोग जैसे कि जानते हैं कि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल का जो सूत्र है एक बटा दो गुने ये दोनों भुजा समांतर भुजाओं का योग, तो पहली भुजा प्लस दूसरी समांतर भुजा, तो इसमें से एक ही हमें एक प्राप्त है, तो इसको निकाल, इस, एक, इसको निकालना है और गुना ऊंचाई। तो हम लोग अब इस पर जो है आगे जो है इसका समाधान करेंगे। तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल दिया गया है एक सौ छिहत्तर, ठीक है, और बराबर एक बटा दो, और पहली भुजा ये दिया गया है, पहली भुजा जो है वो चौदह सेंटीमीटर, माने एक भुजा चौदह सेंटीमीटर है और दूसरी नहीं ज्ञात है, दिया नहीं गया है, तो इसको लिखेंगे दूसरी समांतर भुजा, समांतर भुजा। और फिर ऊंचाई जो है दिया गया है, ऊंचाई कितना है, आठ सेंटीमीटर है ना, आठ सेंटीमीटर दिया गया है, तो इसको लिख देते हैं आठ सेंटीमीटर। अब इसको इस प्रकार से लिखेंगे एक सौ छिहत्तर और इस दो को हम इधर ले आते हैं तो ये इसके साथ में गुना हो जाता है, ठीक है, और बराबर यहाँ लिखेंगे चौदह जोड़ दूसरी समांतर भुजा और गुना आठ, ठीक है। अब एक सौ छिहत्तर को दो से हम लोग गुना करेंगे तो कितना होगा, तो ये हो जाएंगे तीन सौ बावन, ठीक है, और बराबर, और ये जो अब आठ है इसको हम लोग इसके नीचे ले आएंगे, ठीक है। तो इसके नीचे ले आए तो अब यहाँ पर कितना बच गया, चौदह प्लस दूसरी समांतर भुजा, दूसरी समांतर भुजा, ठीक है। और अब जो है हम लोग देखेंगे कि तीन सौ बावन जो है आठ से किस प्रकार से अगर कटता है तो इसे काटेंगे। तो ये जो है हम लोग चवालीस से काट सकते हैं, आप देख सकते हैं चवालीस से कट जाएगा। तो कितना हो गया, <coughs> चवालीस बराबर चौदह जोड़ दूसरी समांतर भुजा, ठीक है। अब जो है इसको हम लोग उलट देते हैं, इधर ले आते हैं ताकि आपको समझने में सुविधा हो। दूसरी समांतर भुजा जोड़ चौदह बराबर चवालीस, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब इससे हमें क्या प्राप्त हो रहा है, चूंकि दूसरी समांतर भुजा बराबर चवालीस और इसको इधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस, ठीक है। अब जो है चवालीस में से चौदह को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तीस। तो दूसरी समांतर भुजा कितना हो गया, दूसरी समांतर भुजा हमें प्राप्त हो गया कितना, ये हो गया तीस सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से प्रश्न संख्या छः का भी हम लोग समाधान देख चुके कि कैसे होंगे। आगे हम लोग सात नंबर प्रश्न को देखेंगे कि उसका समाधान कैसे होगा, ठीक है। आगे करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर लिखा गया है एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाओं में से एक भुजा दूसरी भुजा से दुगुनी है। तो भुजा नहीं दिया गया है, भुजा की लंबाई नहीं दी गया है, बल्कि दिया गया है कि एक भुजा दूसरे से दुगुनी है। यदि इसका क्षेत्रफल एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर है तथा ऊंचाई आठ सेंटीमीटर हो तो समांतर भुजाओं की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार से हम लोग इसको लिखेंगे। हल, माना कि पहली समांतर भुजा की लंबाई बराबर x, अतः दूसरी समांतर भुजा की लंबाई बराबर कितना हो जाएगा, x into two यानी कि टू एक्स, ठीक है, टू एक्स हो गया। अब फिर यहाँ पर लिखेंगे तो इस प्रकार से हमें ये फार्मूला प्राप्त है। तो यहाँ पर क्षेत्रफल दिया गया है एक सौ अड़सठ, ठीक है, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर, और यहाँ एक बटा दो। अब जो है समांतर भुजाएँ क्या क्या है, एक्स है और दूसरा है टू एक्स, और ऊंचाई आठ सेंटीमीटर दिया गया है। तो इससे इसको हम लोग इस प्रकार से करेंगे, दो को यहाँ ले जाएंगे गुना हो जाएगा और आठ को नीचे ले आएंगे। तो कर देते हैं हम लोग इसे एक सौ अड़सठ गुना दो और फिर इस आठ को नीचे ले आएँ, बराबर एक्स प्लस टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा थ्री एक्स। तो इस प्रकार से हो गया। एक बार फिर से समझ लें, इस दो को यहाँ ले गए तो ये गुना हो गया इसके साथ में, और इस आठ को इधर उल्टा साइड में ले आए तो ये नीचे भाग हो गया और बच गया एक्स प्लस टू एक्स, तो इसको जोड़ दिए तो हो गया थ्री एक्स। अब इसको काट देते हैं, ये कट गया दो और आठ चार से कट गया, और ये जो है इसको भी हम लोग काट देते हैं तो ये कट गया चार चार सोलह, चार दूनी आठ, ठीक है। तो यहाँ पर इसको उलट के हम लोग लिखते हैं ताकि समझने में सुविधा हो जाए। थ्री एक्स बराबर फोर्टी टू, तो एक्स बराबर कितना होगा फोर्टी टू बाई थ्री, इसको काट देते हैं तो इसको कैसे कितना करके कटेगा, तो इसको काट देंगे ये चौदह से कट जाएगा। तो हमें एक्स बराबर कितना प्राप्त हुआ, एक्स बराबर प्राप्त हो रहा है चौदह सेंटीमीटर। अतः दूसरी भुज समानांतर भुजा, अतः दूसरी समांतर भुजा, ये पहली तो हमें प्राप्त हो गया ये है, दूसरी समांतर भुजा इस प्रकार से समांतर भुजा बराबर टू एक्स होगा। दूसरी, ये पहला एक्स है दूसरा टू एक्स, तो दो गुना चौदह बराबर दोनों को गुना कर देंगे तो हो जाएगा अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो कितना कितना प्राप्त हुआ, एक हुआ चौदह सेंटीमीटर और दूसरा हुआ अट्ठाईस सेंटीमीटर। ये दोनों समांतर भुजा हमें प्राप्त हो गया, ठीक है। अब हम लोग आठ नंबर प्रश्न को देखेंगे और उसका समाधान करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर जो है ए बी सी डी आकार के एक ए, ए, की मेड़ की लंबाई 130 मीटर है, माने यहाँ से यहाँ तक पूरा जो इसका माप है सभी भुजाओं का जोड़ वो 130 मीटर दिया गया है। और बी सी बराबर 42 मीटर है और सी डी इसका माप है 28 मीटर और ए डी का माप 36 मीटर दिया गया है। तो यहाँ पर समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हमें ऊंचाई की भी ज़रूरत है, तो ऊंचाई यहाँ दिया गया नहीं है, तो हमें ऊंचाई पहले ज्ञात करना है। तो चूँकि परिमाप दिया गया है तो परिमाप से इन तीनों भुजा का जो जोड़ को घटा देंगे तो हमें ए बी की लंबाई प्राप्त हो जाएगी। तो इसको इस प्रकार से लिखेंगे, ए बी यानी कि भुजा ए बी की लंबाई, ए बी की लंबाई बराबर यहाँ नीचे लिखते हैं परिमाप माइनस ब्रैकेट में सारे भुजाओं का जोड़ कर देते हैं, जितने हमारे पास है छत्तीस, बयालीस और अट्ठाईस। तो बराबर कितना हो जाएगा, परिमाप दिया गया है एक सौ तीस, एक सौ तीस और इसको हम लोग अगर जोड़ेंगे तो ये हो जाएंगे कितना, एक सौ छः, एक सौ छः हो जा रहे हैं। तो इसको घटाएंगे तो हो जाएगा चौबीस, तो इसका माप हो गया चौबीस मीटर, ठीक है, ये चौबीस मीटर इसका माप हो गया। अब जो है हम लोग सूत्र के आधार पर समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं इस प्रकार। तो यहाँ फॉर्मूला हम लोग लिख दिए हैं एक बटा दो समांतर भुजा यहाँ पर एक छत्तीस और बयालीस है, इसको भी लिख देते हैं छत्तीस जोड़ बयालीस, और ऊंचाई अब हमें प्राप्त है चौबीस, तो इसको चौबीस लिख देते हैं, ठीक है। तो अब जो है एक बटा दो और इसको इसको गुना कर देंगे, जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाता है छः दो छः आठ और ये चार और तीन सात, अठहत्तर गुना चौबीस, इसको काट देते हैं, ये छत्तीस से उनचालीस से कट जा रहा है, और तो यहाँ कितना बचा thirty nine into twenty four, इनको गुना करेंगे तो इनको गुना करेंगे से हमें प्राप्त होता है नौ सौ छत्तीस प्राप्त होगा, ठीक है। तो इस ये जो है क्षेत्रफल है इसलिए ये मीटर स्क्वायर हो गया। तो इस प्रकार से हम लोग इसका भी सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। आप इसे अच्छी तरह से नोट कर लेना। आगे हम लोग नौ नंबर के प्रश्न को देखेंगे और उसका भी समाधान करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि अब जो है ये समलंब नहीं समचतुर्भुज हो गया है। तो समचतुर्भुज के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिनके विकर्ण हैं। तो यहाँ पर ये हम देख रहे हैं कि ये जो है समचतुर्भुज का चित्र दिया गया है, इसमें पहला जो है ये कर्ण और ये विकर्ण। तो इसके जो क्षेत्रफल है इसका सूत्र होता है एक बटा दो गुना पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण। तो इसके अनुसार हमें दोनों विकर्ण दिया गया है तो हम इसका क्षेत्रफल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। एक बटा दो और पहला विकर्ण सोलह सेंटीमीटर है और दूसरा तीस सेंटीमीटर है। तो हम लोग इसको काट देते हैं तो हमें क्या प्राप्त हो गया, क्या क्या रह गया, आठ और तीस। तो दोनों को हम लोग गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस प्रकार से हम निकाल सकते हैं। तो इसका बी और सी को हम लोग बना, बना चुके हैं और उसे हम लोग देख लेते हैं कि उस, उसे कैसे बनाया गया है। तो यहाँ पर दूसरे प्रश्न में विकर्ण दिया गया है बारह और दूसरा विकर्ण सात दशमलव पाँच। तो उसके अनुसार सूत्र है समचतुर्भुज का क्षेत्रफल एक बटा दो गुने D one into D two. तो यहाँ पर जो है एक बटा दो गुने बारह पहला विकर्ण और दूसरा विकर्ण, तो दो और बारह कट गया छः से, तो बचा छः गुना सात दशमलव पाँच, इन दोनों को गुना कर दिए तो हो गया पैंतालीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका हो गया।
तो सी नंबर में है, पहला विकर्ण है नौ दशमलव छः सेंटीमीटर और दूसरा है चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल is equal to formula हम लोग लिख दिए एक बटा दो गुने D one into D two. अब एक बटा दो पहला विकर्ण है नाइन पॉइंट सिक्स, उसको लिख दिए गुना फोर पॉइंट फाइव, तो दो से नाइन पॉइंट सिक्स काट दिए फोर पॉइंट एट से, ठीक है। तो बच्चा four point eight into four point five, तो दोनों को गुना कर दिए तो कितना हो गया इक्कीस पॉइंट छः, ठीक है, इक्कीस दशमलव छः, इस प्रकार से सेंटीमीटर स्क्वायर। तो नौ दस नौ प्रश्न प्रश्न नौ का भी हम लोग समाधान देख चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग दस नंबर का देखेंगे प्रश्न को और उसका भी हल जानेंगे। तो यहाँ पर प्रश्न दिया गया है कि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर है, यदि उसका एक विकर्ण ग्यारह सेंटीमीटर तो दूसरे विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो यानी कि डी वन दिया गया है और डी टू हमें ज्ञात करना है। जैसा कि हम जानते हैं समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो into D one into D two, तो क्षेत्रफल हमें दिया गया है अट्ठासी, ठीक है, और एक बटा दो डी वन हमें प्राप्त है ग्यारह गुना डी टू ज्ञात करना है। तो इस फार्मूला से हम इसको उलट के अगर लिखें तो इस प्रकार से लिख सकते हैं बराबर 88, ठीक है। तो यहाँ पर D two is equal to कितना हो जाएगा, ये दो ऊपर चला जाएगा, अट्ठासी के साथ गुना हो जाएगा और ग्यारह नीचे आ जाएगा। इसको काट देंगे तो D two is equal to आठ और दो को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा सोलह, सोलह सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से दूसरा विकर्ण जो है उसका लंबाई हो गया सोलह सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस प्रकार हम लोग एक से लेकर दस तक के प्रश्नों का हल देख चुके हैं पार्ट वन में। अब इसके जो पार्ट टू के वीडियो आएंगे उसमें आपके शेष प्रश्नों के उत्तर इस, इस प्रश्नावली से ग्यारह से लेकर सत्रह तक का हल रहेंगे, तो उसे आप अवश्य देखेंगे। तो बच्चों आज के लिए यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो।